और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे यूपी सरकार के एक और मंत्री ने आज अपने पत से स्तीफा दे दिया है यूपी के आयूश मंत्री धरम सिंग सैनी ने अपसे थोड़ी देर पहले राजभवन को अपना स्तीफा भेच दिया है तो इस वक्त की बड़ी खबर यूपी की स्यासत से जुड़ी होई आ रही है यूपी सरकार के एक और मंत्री ने आज अपने पत से इस्तीफा दे दिया है यूपी के आयूश मंत्री धरम सिंग सैनी ने अपसे थोड़ी देर पहले ही राजभवन को अपना इस्तीफा भेच द का अबित का कुछ जानकारी मिल पारिये तीसरे मंत्रिएं धरबसिंग सैनी जिनों ने सरकार से स्तीफा दिया है जिन बिल्कुल ये तीसरे मंत्रि के धरबन स Jard dove उनको अपना इस्तीफा लेटर बेजा है और जिस तरीके से पिछले दो मंत्रियों के स्तीफे के बाद हमने देखा था कि अखलेस यादो ने उनके फोटोग्राफ के साथ ट्वीट किया था तो देखनी वाली बात होगी कि क्या अखलेस यादो इनके साथ भी फोटो ट्वीट करते है मैं इस वक्त धर्म सिंग सैनी के घर पे हूँ और मैं आपको तस्वीरे दिखा हूँ तो देखे ये धर्म सिंग सैनी का घर है लेकिन ये सुबह से कहां है इस बारे में कोई किसी को मालूम नहीं है ये उनका सरकारी गाड़ी है सरकारी बंगला है सुबस है कहाँ, इस बारे में कोई जानकारी है नहीं, सुबस है इनका नंबर स्वीच ओफ आ रहा था और उसके बाद अचानक सस्पीसियस माने जा रहे थे, लोग कयास लगा रहे थे कि हो सकता है कि वो रिजाइन कर दे तो उसके बाद अभी जिस तरीके से खबरे आए कि उ आउसन, लाल बर्मा, ये जो तमाम विधायक हैं और तीन बड़े चहरे जिनों ने इस्तिफा दिया है, ये तैम आना जा रहा है कि कहीं समझवादी पार्टी ये सब जॉइन करेंगे, अब फिलाल मैं एक बार फिर आपको तस्वीरे दिखा हूँ, तो देखें, OBC के चेहरे हैं और जिस तरीके से पहले स्वामी प्रसाद मौरिया ने इस्तिफा दिया, उस हुआ है दारा सिंग चोहान और उसके बाद यहां पर धर्म सिंग सैनी ने इस्तिफा दे दिया, तो जाहिर तोर पे ये करारा जटका है योगी मंत्री मंडल, योगी सरकार के लिए, जिस तरीके से हमने देखा केशव प्रसाद मौरिया ने अब से थोड़ी देर पहले एक प्रस कांफरेंस करके कहा कि 2017 से भी बड़ी जीत होगी इस बार बीजेपी की, यानि चंद दिनों बाद जो विदानसवा चुना होने वाला है उसमें बड़ी जीत होगी, ये अब तीन बड़े चेहरे हैं, सबसे बड़ा चेहरा स्वामी प्रसाद मौरिया, दूसरा बड़ा चेहरा दारा सिंग चेहुहान और तीसरा धर्म सिंग साइनी, हाला कि धर्म सिंग साइनी ने अभी तीन दिन पहले एक अपना वीडियो जारी किया था और कहा था कि वो जो भावन में इस तीफा लेटर अपना भेज दिया, लेकिन फिलाल अभी धर्म सिंग सैनी है कहा, इस बारे में इस बाबत कोई जानकारी नहीं है, तो एक बार फिर अपने दर्शकों को इस वक्त की यूपी के सियासत से जूड़ी वी, ये बड़ी खबर हम आपको बता द जो फ़ावन को सौब दिया है, तीसरे मन्तरी है, जिनोंने यूपी सरकार से इस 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 शवावन को सौब दिया है, अमित मेरे संयोगी इस खबर पर लगाता, आप तक हर एक अपडेट पहुचा रहे है, लेकिन अमित अभी तब सवाल यह है, कि मन्तरियों के स्वावन के स करेंगे 2017 से भी शांदार जीतोगी इस बार लेकिन इस तीफे कब रुकेंगे कि बीजेपी ने साफ साफ कहा हुआ है कि वो एक सर्वे करवा रहे थे कि जिन विधायक मंत्रियों का पर्फॉर्मेंस थाफ सही तरीके से नहीं रहा है पिछले 5 सालों में उनको टिकेट नहीं दिया जाएगा उनकी जगापर नये सेनी को जोड लिया जा तो यह तीसरे मंत्री हैं तो तो जिस तरीके से लगातार रेजिगनेशन मंत्री भेजते रहे हैं राजभाउन तो इससे इसका डामेज कंट्रोल करने के लिए सुतंग देव संग और सुनिल बंसल को भी लगाया गया था बीजेपी के आला कमान के हैं तो जो डामेज कंट्रोल करना की कोशिस कर रही थी बीजेपी वो डामेज कंट्रोल हो नहीं पाया फिलाल 14 लोग अभी तक इस्तिफा दे चुके हैं और यह कहा जा रहा है कि सभी समाजबादी पार्टी को जोईन करेंगे लेकिन बीजेपी का दावा है कि इन सभी पार्टी में अंदेकी हो रही थी वहीं बीजेपी का ये दावा है कि इन विदायकों के टिकेट हम पहले से ही काट रहे हैं इसके डर से ये पार्टी छोड़ रहे हैं नतीजा नफा नुकसान क्या होगा यह दस मार्च के नतीजे यहीं बताएंगे वहीं यूपी बीजेपी के अध्यक्ष स्वतंत्र देव सिंग ने बीजेपी छोड़कर जाने वालों पर बड़ा हमला बोला है उन्होंने ट्वीट करके पार्टी छोड़ने वालों पर हमला किया और कहा कि ओबीसी समुदाए को बीजेपी में सबसे ज़्यादा प्रती निधित्तों मिला है उन्होंने विपक्ष पर वार करते हुए का कि विपक्षी पार्टियों में सिर्फ परिवार का ही भला होता है तो बीजेपी प्रदेश अध्यक्ष स्वतंत्र देव उन्होंने उन तमाम लोगों पर ट्वीट करके ये वार किया है जो पार्टी छोड़कर जा रहे हैं तो यूपी बीजेपी अध्यक्ष स्वतंत्र देव ने ट्वीट किया है क्या लिखा है वो भी आपको बता दे OBC समाज को समाजिक आर्थिक और राचनितिक प्रतिन धित्वा जितना भाजपा में मिला है उतना किसी सरकार में नहीं मिला हमारे लिए पी का अर्थ पिछडों का उत्थान है कुछ लोगों के लिए पी का अर्थ सिर्फ पिता पुत्र परिवार का उत्थान होता है